Hi, this is Sanmeet Kaur, a motivational speaker and a life coach. आज का ये वीडियो, especially उन लोगों के लिए हैं, जो अपने profession को लेकर, career को लेकर, business को लेकर कुछ confuse हैं. जो लोग ये तह नहीं कर पा रहे हैं, कि how to proceed in their future, किस तरीके से उनको काम करना है. जो लोग ये तह नहीं कर पाते हैं, कि उनको अपने ambition में क्या करना है, and they are having a fear in their future. उन सभी लोगों के हैं, जो कुछ नया तो करना चाहते हैं, और उनके मान में किसी ना किसी तरीके का fear है. अगर आपके साथ भी कुछ ऐसा है, तो definitely this video is basically for you only, and I request कि आप ये video end तक देखें. अगर आपके साथ भी कुछ ऐसा है, जो आपका passion है, but आप नहीं कर पा रहे हैं, then definitely there are reasons behind that. इस video में आपको कुछ ऐसे tips, ऐसे steps, ऐसे solutions देने पाली हों, जिससे definitely आपका जो dream है, dream come true हो जाएगा. जो आपके ambitions हैं, आपके सपने हैं, वो पूरे हो सकते हैं. कुछ भी नया शुरू करने से पहले, सबसे पहले आपको अपने मन में, एक कोने में पड़े हुए, जो डर है, उसको कहीं भगाना है. सबसे important factor ये है, जो आप करना चाहते हैं, जो आपका passion है, उसको करने के लिए, आपके मन में जो भी डर, fear है, उसको आपको दूर भगाना है. जो fear आपको कुछ करने से रोक रहा है, आपको आगे बढ़ने से रोक रहा है. और सबसे मज़े की बात ये है, कि आपको इस डर को दूर भगाने के लिए क्या करना है? The point is, आपको तयारी करनी है. आपके बढ़ने की तयारी, अपना डर दूर करने की बढ़ने की तयारी, आपकी तयारी challenges को accept करने की, आपकी तयारी tough time को देखने की, आपकी तयारी आगे बढ़ने की. कि अगर आप फैल हो गहीं तो किया के सोचेगी आपे एंग कर से आएंगे हैं तो दुनिया क्या कहेगी इन सब दरों से आपको बाहर की डार की डर की अडर की डार की हैं और जो आपका inner जो आपका डर है उसको आपको बाहर बगाना है जो inner अंदर ही अंदर जो आपकी लडाई चल रही है आप खुदी से आपकी जो लडाई चल रही है उसको आपको दूर बगाना है Once आपने वो अपना fear चाहे वो personal हो चाहे finances से related हो चाहे family से related हो चाहे social से related हो वो आपका fear दूर हो गया Then second point is the groundwork आपको groundwork करना पड़ेगा कुछ भी नया start करने से पहले वो groundwork किस terms में है आप अपने finances कहां से लाएंगे आपको supporting कौन है आपके supporting factor कौन है Second point fear के बाद आपका है incomplete groundwork एक बार आपका fear दूर हो गया उसके बार next is the groundwork जो आपको groundwork अपनी pitch बिठाने के लिए करना पड़ेगा अगर आपका groundwork incomplete है तो आपका fear बढ़ता जाएगा First is the finances आप finances कहां से लाएंगे कुछ भी नया करने के लिए आपके finances कहां से इकठे हो सकते है कुछ investment आप करेंगे तो वो कहां से करेंगे क्या आपका जो time period है start करने के लिए आप उसके लिए ready है क्या आपकी family आपको support करने के लिए ready है आपके helping hands कौन है कौन लोग है जो आपकी पूरी journey में आपकी help करेंगे क्या आपका वो point clear है skills skills wise आपकी knowledge कितनी है क्या जो काम आप करना चाह रहे है उस से related skills आपके पास है या उनको acquire करना है because skills can be acquired किसी भी नए काम को शुरू करने के लिए कुछ skills and knowledge चाहिए होता है क्या आपने वो hire कर लिया है क्या उसमें कुछ working बाकी है because these are the points on which अगर ये groundwork complete नहीं है incomplete है तो definitely वो कहीं न कहीं आपको तंग करेगा मैं इस बात में बहुत strongly believe करती हूँ no one will believe in you until and unless you will believe in yourself I can repeat no one will believe in you until and unless you believe in yourself जितना आपका groundwork strong होता जाएगा उतना ही आपका fear दूर होता because fear is inversely proportional to the groundwork fear उतना कम होता जाएगा जितना आपका groundwork जो है उसको improve करेंगे उसको increase करेंगे अगर आपका groundwork strong है अगर आपका passion बहुत strong है अगर कुछ कर दिखाने की feeling आपकी बहुत strong है अगर आप खुली आँखों से भी अपने dream को पूरा होते देखते है then definitely you will succeed दुनिया की कोई ताकत आपको आपके passion से past में जाने के लिए नहीं रोग सकती है और दुनिया की कोई ताकत आपको successful होने से नहीं रोग सकती और आपका dream definitely will come true आप चाहे वो either related to career, profession, business किसी भी field में आप जाना चाहते हो किसी भी field में आप prosper करना चाहते हो तो definitely आपको कोई problem नहीं आएगा मैं एक चीज़ में strongly believe करती हूँ कि अगर आप शिदद से कुछ चाहो अगर आप शिदद से कुछ चाहो तो पूरी काइनात उसको आप से मिलाने में जुड़ जाती है मुझे मेरे कई friends ने suggest किया है कि सन्नीद आप अपने videos इंग्लिश में बनाया करो बट उसका भी एक कारण है वो कारण क्या है मैं ये चाहती हूँ कि मेरे videos जादा से जादा लोगों तक पहुचे ये बहुत ही आम नागरे के लिए जो zero level से भी लोग शूरू हो रहे है मैं चाहती हूँ कि मेरे videos उन तक भी पहुचे अगर आपको ये मेरा video अच्छा लगा हो तो प्लीज लाइक कीजिए कमेंट कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए थैंक यू बेरी मच